Mumbai में आए दिन Drugs तस्करों की खबर आती रहती है, जहां लगभग हर दिन एयरपोर्ट पर Drugs तस्कर पकड़े जाते हैं। लेकिन अब इन Drugs तस्करों का अड्डा बढ़ते हुए Mumbai की अंदरूनी इलाकों में फैलता नजर आ रहा है, जिसमें शामिल है Mumbai के मलाड का मालवनी इलाका। Mumbai का मालवनी इलाका Drug माफियों का अड्डा बनता जा रहा है, जहां मलाड पश्चिम मालवनी पुलिस ने एक 36 वर्षीय महिला को 20 किलो दो 210 ग्राम गांजे के साथ गिरफ्तार किया है, जो मालवनी इलाके में गांजा बेचने के लिए जा रही थी, जिसकी कीमत लगभग 6 लाख रुपए है। मालवनी पुलिस को गुप्त जानकारी मिली थी कि एक अज्ञात महिला बड़े पैमाने पर गांजे बेचने के लिए आने वाली है। वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में टीम बनाकर मालवनी में राधा कृष्णा होटल जन कल्याण नगर के पास जाल बिछाकर 20 किलो 210 ग्राम गांजे के साथ 36 वर्षीय महिला को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी महिला की पहचान उषा पीयूष पवार, उम्र 36 साल के रूप में हुई है, जो नया गांव पालघर की रहने वाली है। आरोपी से मिले 20 किलो गांजे की कीमत लगभग 6 लाख बताई जा रही है।
चौबीस अप्रैल 2023 से माननीय सीपी सर और माननीय जॉइंट सीपी सर एलेंडो साहब, इन्होंने नशे के कारोबार करने वाले लोगों के खिलाफ एक स्पेशल विशेष मुहिम जा, जारी की थी। उसके तहत मालवनी पुलिस स्टेशन में छब्बीस दिनों में उन्नीस केस दर्ज किए हैं। बीस आरोपी जो गा, गांजा चरस एमडी बेचने आए थे उनको अरेस्ट किया है। इनमें से ये जो कार्रवाई है ये कमर्शियल क्वांटिटी कार्रवाई है। बीस किलो के ऊपर का गांजा हमने बरामद किया है।